नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे सरोगेसी के बारे में। माता-पिता बनने की खुशी शब्दों में बयान करना मुश्किल है। अपनी संतान के जन्म से पहले ही माता-पिता उसके सपने सजाने लगते हैं, लेकिन कई बार कुछ कपल्स किन्हीं मेडिकल कारणों की वजह से अपने संतान को जन्म देने में असमर्थ होते हैं। ऐसे कपल्स की मदद के लिए साइंस ने सरोगेसी जैसी तकनीकों का आविष्कार किया है। चलिए अब जानते हैं कि सरोगेसी क्या है। सरोगेसी एक ऐसी तकनीक है जिसे किसी अन्य महिला की कोख को किराए पर लेकर सरोगेसी करवाने वाले कपल अपने बच्चे को जन्म दे सकते हैं। इस तकनीक की मदद वे कपल लेते हैं जो किसी मेडिकल कारण की वजह से संतान को जन्म देने में असमर्थ होते हैं। इसमें सेरोगेट और सरोगेसी करवाने कपल के बीच में कानूनी समझौता होता है, जिसके तहत इस बच्चे को जन्म के बाद कानूनी रूप से उसके माता-पिता सरोगेसी करवाने वाला कपल ही होगा और बच्चे पर सिर्फ उनका ही अधिकार होगा। सरोगेसी से सेरोगेट महिला अपने या फिर डोनर के एग के जरिए गर्भधारण करती है और उस बच्चे के जन्म तक अपने गर्भ में उसका पालन पोषण करती है। बच्चे के जन्म के बाद उसका उस बच्चे पर कोई कानूनी अधिकार नहीं रहता। चलिए अब जानते हैं कितने प्रकार की होती है सरोगेसी। सरोगेसी के दो प्रकार होते हैं, पहला प्रारंभिक सरोगेसी और दूसरा चेस्टेशनल सरोगेसी। प्रारंभिक सरोगेसी में जिस महिला की कोख को किराए पर रखा जाता है उसी के एग का इस्तेमाल कर फर्टिलाइजेशन होता है, यानी कि सेरोगेट ही बच्चे की बायोलॉजिकल मां कहलाती है। चेस्टेशनल सरोगेसी में माता-पिता के स्पर्म और एग से आपस में फर्टिलाइज करवाया जाता है, जिसकी वजह से सेरोगेट के गर्भ में रखा जाता है। इस सरोगेसी में सेरोगेट महिला का बच्चे से कोई भी बायोलॉजिकल संबंध नहीं होता। इस प्रक्रिया में आमतौर पर आईवीएफ की मदद से अंडे और स्पर्म को फर्टिलाइज करवाया जाता है। इसके साथ ही पहले सरोगेसी के नियम के अनुसार सरोगेसी करवाने वाले कपल के पास एग और स्पर्म दोनों होना आवश्यक होता था। अगर किसी कपल के पास ये दोनों चीज नहीं होती थी तो वो सरोगेसी के मदद से अपने बच्चे को जन्म नहीं दे सकते थे। पर अब नए कानून के चलते सरोगेसी करवाने वाला कपल किसी डोनर के स्पर्म और एग का इस्तेमाल करके बच्चे को जन्म दे सकते हैं। हालांकि इसके लिए मेडिकल बोर्ड से अनुमति लेना आवश्यक होता है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी हेल्थ टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।